नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए न्यू वैकेंसी की जानकारी लेकर आ गया हूं। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर जॉब्स 2020 और दोस्तों ये जो रिक्वायरमेंट है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर के साथ साथ और भी दो तीन ऐसे पद हैं जिनके लिए यहाँ पे जो है आवेदन लिया जाएगा। वही दोस्तों इसकी जो है जानकारी मैं अगर आपको दूं तो ऑफिशियल नोटिस दोस्तों आ गया है और इसकी जानकारी मैं आपको ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से ही देने वाला हूं। वही दोस्तों योग्यता क्या है, पद की कुल संख्या क्या है, ये सारी बात जानने के लिए आपको वीडियो के अंत तक बने रहना होगा। वही दोस्तों आवेदन की अंतिम तिथि की हम लोग बात करें तो चौदह बारह दो हज़ार बीस तक जो है अंतिम तिथि है, चौदह बारह दो हज़ार बीस तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद किए हम लोग जो है ऑफिशियल नोटिस को ओपन करते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो भी आप Helping Gourav यूट्यूब चैनल को SCBRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। साथ ही साथ दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जरूर जुड़े, क्योंकि दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप में मैं आप सभी को जो है क्विकली अपडेट देता रहता हूँ। और दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दिया हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद किए हम लोग ऑफिशियल नोटिस को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैं आपके सामने ऑफिशियल नोटिस ओपन कर दिया हूं। दोस्तों अगर इस नोटिस को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाइए। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, आप ऑफिशियल वेबसाइट से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर दोस्तों आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दिया हूँ। आप जैसे मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ेंगे आपको ये जो है नोटिस मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे जो है पूरा विस्तार रूप से रीड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और बहुत ही कम समय में सारी जानकारी देने का प्रयास करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं प्रेस विज्ञप्ति, यहाँ आप आगे आइएगा तो देख सकते हैं समूह दो उपसमूह चार में सम्मिलित विभागों के सहायक संपरीक्षक, कनिष्ठ सहायक, सहायक एवं डाटा एंट्री ऑपरेटर व अन्य पदों हेतु भर्ती परीक्षा 2020 के संबंध में सूचना। और यही चीज़ दोस्तों यहाँ पे भी मेंशन किया गया है। उसका दोस्तों हम लोग नीचे आएंगे तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्रमांक संख्या यहाँ पे लिखा गया है, विवरण और संभावित तिथियां। तो आप देख सकते हैं एक नंबर पे लिखा गया है विभागीय नियमों, पदों एवं परीक्षा संचालन के संबंध में विस्तृत जानकारी सहित नियम पुस्तिका प्रकाशन की संभावित तिथि जो है वो पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस है। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि ये जो नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूँ ये एक शॉर्ट नोटिस है। एक नोटिस और भी आने वाला है जिसमें आपको विस्तार रूप से सारी जानकारी मिलेगी कि कनिष्ठ सहायक के लिए कितना सीट रखा गया है, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कितना सीट रखा गया है, वो सारी जानकारी आपको आने वाले नोटिस के माध्यम से मिलेगी। उसके बाद दोस्तों हम लोग नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं दूसरे नंबर पर लिखा गया है ऑनलाइन आवेदन पत्र आरंभ की तिथि एक बारह दो हज़ार बीस है। उसका दोस्तों ऑनलाइन आवेदन की जो है अंतिम तिथि की बात करें तो चौदह बारह दो हज़ार है, जैसा कि मैंने थंबनेल पर मेंशन किया है। उसका दोस्तों आप देख सकते हैं आवेदन पत्र ऑनलाइन संशोधन किए जाने की तिथि, यानी कि अगर आपका आवेदन भरने के समय कुछ गलत हो गया है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं और कब तक ठीक कर सकते हैं। तो उन्नीस बारह दो हज़ार बीस तक आप लोग ठीक कर सकते हैं, इसके बाद आप लोग ठीक नहीं कर पाइएगा, संशोधन नहीं कर पाइएगा। परीक्षा की तिथि की हम लोग बात करें तो उनतीस एक दो हज़ार इक्कीस से चार दो दो हज़ार इक्कीस तक आप लोग का जो है इसके बीच में एग्जाम चलेगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है उपरोक्त समस्त तिथियां पूर्णतः संभावित है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, जिनमें आवश्यकता अनुसार परिवर्तन संभव है। कहने का मतलब ये है कि इस डेट में कुछ परिवर्तन भी किया जा सकता है। उसके दोस्तों आप दूसरे नंबर की बात करें तो आप देख सकते हैं विभाग से प्राप्त मांग पत्र अनुसार पदों की कुल संभावित संख्या 250 है, जिनमें परिवर्तन संभव है। कहने का मतलब ये है कि ये 250 जो पद है इसमें बढ़ भी सकता है या फिर घट सकता है, लेकिन घटता बहुत कम ही मामले में, ज़्यादातर बढ़ ही जाता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको नियंत्रक का जो है सिग्नेचर मिलेगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलेगा। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारी जानकारी दे दिया हूँ, लेकिन दोस्तों बहुत ही शॉर्ट जानकारी है। वहीं दोस्तों आप लोग की बात में मन में चल रहा होगा कि योग्यता मैंने थंबनेल पर दिखाया और योग्यता के बारे में मैंने बात ही नहीं किया। तो दोस्तों योग्यता की अगर हम लोग बात करें तो इसके पहले जो रिक्वायरमेंट आई थी उसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो है ट्वेल्थ पास रखा गया था, साथ ही साथ दोस्तों वहाँ पे डीसीए रखा गया था। लेकिन इस बार एडीसीए होगा या फिर क्या होगा ये आपको जो है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस को ही पता चलेगा जब एक नया नोटिस आ जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से सारी जानकारी आपको मिल गई हो और पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस को जैसे एक नया नोटिस आएगा उसके बारे में भी मैं आपको सही से सब कुछ बताने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में। और जाते जाते एक बार फिर से मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तभी आप Helping Gourav यूट्यूब चैनल को SBSCRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि दोस्तों Helping Gourav जो है आपके लिए सारी वैकेंसी की जानकारी लेकर आता है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की, यहाँ तक कि दोस्तों अगर कोई प्राइवेट कंपनी भी वैकेंसी निकालती है तो उसे भी मैं कवर करने का प्रयास करता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।